तो दोस्तों स्वागत है आपका ignou वाले में। BHDLA 136 जिसकी थी आपकी डिमांड, और वैसे तो अब दिल्ली का मौसम भी ठीक ठाक हो गया है, अगर ना भी हुए तो एग्जाम सेंटर में वाटर बोतल लेकर जाना। हिमाचल में घूमने का आपका मन कर रहा होगा, लेकिन पेपर देना है, उसके बाद आपको घूमने जाना है। चलिए करते हैं क्लास की शुरुआत। आप बोलोगे सर क्या बात कर दी, थोड़ा मौसम को लेकर बात कर रहा था, आपको पता है ना कुछ बारिश वगैरह हो रही है, इस वजह से क्लासेस वगैरह पे भी इफेक्ट पड़ रहा है हमारा। चलिए करते हैं आपकी क्लास की शुरुआत। दिसंबर 2022, पहले आपको पता है सबसे पहले हम कराते हैं यहाँ पर PYQ means होता है प्रीवियस ईयर सीरीज, जिससे आपको पता लगता है क्वेश्चंस कैसे आते हैं, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ को डायरेक्ट नहीं पढ़ना चाहिए। हमें सबसे पहले क्या देखना चाहिए, उसे देखना चाहिए कि हाँ इसमें ये सब पूछा जा रहा है। यूँ नहीं है कि दिन रात आप पढ़ाई किए जा रहे हो, पढ़ाई किए जा रहे हो, आपको यही नहीं पता पेपर में आता क्या है। सिलेबस कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। अगर BHDLA की आपको पता है ignou की बुक्स जो होती है कोई 2-4 नहीं होती, 10-10 15-15 होती है, 500 पेज भी है, लेकिन आपके काम के सिर्फ 50 हैं, तो आप बाकी के 450 क्यों पढ़ोगे? तो यही कहना है मेरा, आप उन क्वेश्चंस को चेक करिए जो मैक्सिमम क्या हुए हैं, जो आपके रिपीट हुए हैं, जो आपके रिपीट हुए हैं। और ये काम किसका है, ये काम है हमारा। बस आपको क्या करना है, हमारी प्रीवियस ईयर सीरीज देखो जो मैं अभी करा रहा हूँ, इसके बाद जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो आपको हम बता देंगे। चलिए करते हैं BHDLA जिसकी थी डिमांड, ठीक, बहुत ही लोगों ने की थी। चलिए करते हैं शुरुआत आपकी क्लास की, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो करो, बार बार बोलना अच्छा नहीं लगता। अब इतनी मेहनत कर रहे हो तुम्हारे लिए, फिर भी तुम क्या करते हो, क्लास देख के भग जाते हो। चलो अब देखो क्वेश्चन पेपर, हर बार की तरह पहले कोड मैच करो, कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं पूरी क्लास देख लेते फिर बोलते हैं मेरा तो कोड ही नहीं है। दिसंबर 2022 का पेपर आप देख रहे हो, BHDLA 136 है आपका कोर्स कोड, नंबर मिलेंगे आपको 100 अगर आप करते हो पूरा पेपर। टाइम मिलेगा आपको 3 घंटे का। ये आप बोलते हैं ना सर, कुछ बच्चे बोले सर क्या बेकार की चीज़ें बता रहे हो, आप सबको अपनी तरह होशियार मत माने करो। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो ये भी पूछ लेते सर कितने नंबर मिलते हैं, क्या इसमें MCQ आएगा। अब BEVAA की सीरीज चल रही है 181 की, आप खुद ही बताना हमने कितनी बार बताया है, उसमें 50 MCQ आएंगे। हम बता बता के थक गए, लेकिन कमेंट में तुम्हें आज भी नए बच्चे मिलेंगे। हर किसी का माइंड लेवल अलग अलग होता है। तो ये जो वीडियोस बनाई जाती है ये हम क्या रखते हैं, ये मीडियम रखते हैं। मीडियम मीन्स ना तो इसे ज़्यादा हाई रखते कि हाँ भाई यहाँ डायरेक्ट आके पढ़ाने लग गए, तो थोड़ा अपने जो हमसे नीचे हैं उनके बारे में भी आप सोचे करिए। इसलिए मैं इंट्रो बताता हूँ कि कौन सा कोर्स कोड है, कितने नंबर इसके मिलेंगे, ठीक, पेपर कौन सा है, बाकी और कोई पर्पज़ नहीं है। ठीक, टाइम वगैरह आपको पता है, फास्ट भी कर सकते हैं हम। चलिए करते हैं शुरुआत। पहला होगा आपका खंड ए, जिसे इंग्लिश में कहते हैं पार्ट 1।
पार्ट 1, इंग्लिश से बड़ी शिकायत है तो मैं सर ने इंग्लिश में ये क्लास ले ली, नाम के लिए ये आपकी EVS की BEVAE English में, लेकिन सर बोलते तो हिंदी में ही है, फिर भी आपको शिकायत है। आप बोलोगे सर BHDLA 136 में कहाँ की बात जोड़ रहे हो, जोड़नी पड़ती है क्योंकि वो भी तो कहीं ना कहीं हम पे इफेक्ट देता है ना। चलिए, शब्दों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। शब्द क्या होता है? तुम्हारे सामने जो भी लिखा है ये क्या है? ये वाक्य आपको लग रहे होंगे, और लेकिन अगर वाक्य को मैं छोटा करूं, वाक्य को छोटा करूं तो आप में से कुछ कहेंगे सर उपवाक्य बन जाएगा, वाक्य से छोटा उपवाक्य बन जाएगा, छंद बन जाएगा, छंद बन जाएगा। तुम पता नहीं पूरे कोई जो ग्रामर विशेषज्ञ होगा हम में से ही कोई, वो बहुत कुछ बता देगा। तो छोटे छोटी जो चीज होती है ये होता है आपके शब्द, जिनका कुछ अर्थ होता है। आप, समझते, उदाहरण, ये होते हैं आपके शब्द। मैं शब्द क्लियर करा रहा हूँ। शब्दों का अर्थ पक्ष क्या है आपको पता है। जब भी आप कुछ लिखते हैं पेपर में, आप पेपर को इसे लिख कर आएंगे, आंसर लिखेंगे, तो आपके शब्दों का कुछ अर्थ होगा, या आप ऐसे ही कुछ लिख कर आ जाएंगे। तो शब्दों का अर्थ स्पष्ट क्या है इसके बारे में मैं आपको किताबी तरीके से बताऊंगा क्या होता है। लेकिन शब्दों का अर्थ स्पष्ट होता है जब हम किसी शब्द को लिखते हैं तो उसका कोई ना कोई अर्थ होता है, जिसके माध्यम से हम उत्तर क्वेश्चन का या प्रश्न का उत्तर व्यक्त करते हैं और सामने वाले को समझाने की कोशिश करते हैं कि हम ये कहना चाहते हैं। चलिए, हालांकि मैं आपको दिखाऊंगा कि बुक में कैसा है, मैं यहाँ पर इंट्रो क्लियर कर रहा हूँ, किताब से अलग आपकी बेसिक नॉलेज। संपादकीय लेखन से आप क्या समझते हैं? संपादक कौन होता है पहले तो ये बताइए। न्यूज़पेपर आपने सुना है, अखबार वाला, वहां पर जो चीजें छपती हैं वो होता है संपादक। उदाहरण सहित उत्तर दीजिए। संपादकीय लेखन, उसको लिखने का एक तरीका होता है, आपको पता है, जानकारी इकट्ठा की जाती है, फिर उनकी ऑथेंटिसिटी चेक की जाती है, फिर वो देखा जाता है किस एरिया के कोई ऐसा टॉपिक तो नहीं है लाइक जो सेंसिटिव हो, कुछ धर्म वर्म के ऊपर, सारी चीज़ें देखने के बाद संपादकीय लेखन से आप क्या समझते हैं, इसका एग्जाम्पल देकर आपको दिखाना है। ठीक, आगे शिल्प के स्तर पर प्रभावी लेखन, शिल्प के स्तर पर प्रभावी लेखन किस प्रकार से किया जाता है। वैसे शिल्प का मतलब देखो, इसके बारे में मेरे को ज़्यादा डिटेल नहीं है, लेकिन शिल्प का मतलब पत्थर होता है, है ना, शील। जिसके बारे में डिटेल नहीं है उसके बारे में आपको जानकारी नहीं दे पाऊंगा मैं। ठीक, आगे तार्किक लेखन की प्रक्रिया पर प्रकाश डालिए। लेखन क्या होता है आपको पता है, आपने तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखा होगा, उसमें तारक भाई है, राइटर ही तो है, हर वक्त कुछ ना कुछ लिखते रहते हैं, जेठालाल उनके पास जाता रहता है, उन्हें परेशान करते रहते हैं। तार्किक लेखन की प्रक्रिया पर प्रकाश डालिए। भाई जो लिखा जाता है वो लॉजिक के ऊपर लिखा जाता है। मैं आपसे ही कहूँ पेपर में लिखे आओ, तुम बोलोगे सर क्या लिख कर आए हैं, कुछ ना कुछ पहले माइंड में चलेगा ना। तार्किक, लॉजिकल रीजनिंग पढ़ी होगी, कुछ सोचोगे, समझोगे, क्वेश्चन को पढ़ोगे, फिर बोलोगे हाँ इसमें ये पूछा, फिर उसका आंसर दोगे। तो यही तार्किक लेखन का एक प्रोसेस होता है, सोचकर समझकर उसके स्टेप्स बनाकर। दो तरीके के बच्चे होते हैं, एक तो होते हैं डायरेक्ट लिखना चालू कर देते हैं पेपर में, लिख दिया लिख दिया लिख दिया लिख दिया लिख दिया, वो ज़्यादा देर तक नहीं चलती उनकी स्पीड, एक टाइम पर आकर वो फंस जाते हैं। सच बोल रहा हूँ, एक टाइम पर जाकर वो फंस जाते हैं। दूसरे तरीके के बच्चे वो ऐसे माइंड में बना लेते हैं, पहले लिखूंगा इंट्रो, इंट्रो, उसके बाद लिखूंगा बेसिक इंफॉर्मेशन, फिर लिखूंगा जो आपकी बॉडी है काम की चीज़, फिर लिखूंगा क्लोजिंग सेंटेंस। ये वाला बच्चा कम से कम क्या बोलो 5 पेज भर के आ जाता है, क्योंकि ये चीज़ों को बांटते हुए चलता है, जबकि इस वाले को पता ही नहीं होती। ये बेचारा क्या करता है, basic intro, basic intro, conclusion, कुछ भी। तो एक स्टेप बना के चलो, इस तरीके से आपको लिखना है। मैं एक तरीका बता रहा हूँ पेपर करने का, बाकी आप 12-15 साल से पढ़ाई कर रहे हो वो आपकी पर्सनल चॉइस है। ये मेरा बताना है कि हाँ अब आपको कैसे लिखना चाहिए। किसी भी चीज़ की शुरुआत करो। ग्रेजुएशन में वो चीज़ होती है, आपने सुना होगा ना बात का बतंगड़ बनाना, तो सच कह रहा हूँ ग्रेजुएशन में यही करना पड़ता है, बात का बतंगड़ बनाना पड़ता है। वर्ड लिमिट इतनी तगड़ी होती है कि लिख लिख के हाथ दुख जाते होंगे और पेन भी खत्म हो जाते हैं। मेरे तो हर दो एक पेपर में ही कम से कम मेरा दूसरे पेपर में मेरा पेन खत्म हो जाता था। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, तुम्हारा पता नहीं तुम कितने लिख के आते हो। चलिए निम्नलिखित ये आपका पार्ट 2 चल गया, खंड 2। अनौपचारिक पत्र पर प्रकाश डालिए। देखिए दो तरीके की चीज होती है, एक होता है औपचारिक, एक होता है अनौपचारिक। औपचारिक, औपचारिक, ये मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था औपचारिक, और इसका उल्टा होता है अनौपचारिक। अनौपचारिक आप सभी ड्यूटीज वगैरह या जॉब करते होंगे, वहां पर जो भी लेटर, जो भी इन्विटेशन, जो भी चीजें आप दे रहे हैं वो सारी औपचारिक के अंदर आती हैं। आपकी किसमें, आपकी jobs, business purpose, business purpose, और आप गवर्नमेंट को या किसी प्राइवेट सेक्टर को कुछ भी चीज लिख कर दे रहे हो वो सब आपका कहाँ आता है, वो सब आपका औपचारिक आता है। अब आपके इसमें कोई घर वाले तो नहीं है, नहीं है। इसी का अपोजिट होता है आपका अनौपचारिक। जब आप बात करते हो किसकी, पार्टी की करते हो, बर्थडे की करते हो, भाई की स्कूल फीस जमा करनी है, किसी को खुशखबरी देनी है, तो आप बात करते हो ऐसे लेटरों की। ये आसान भाषा में मैंने आपको समझा, यही होता है औपचारिक अनौपचारिक। अब इसका प्रारूप तैयार करना है। प्रारूप क्या होता है, पहले अपना पता, अपना पता, उसके नीचे क्या तारीख, जिसको भेज रहे हो उसका पता, फिर कुछ लिखो प्रिय मेरे अनुज या जो भी आप लिखते हो, सविनय निवेदन वगैरह नहीं लिखते इनमें क्योंकि ये ऑफिशियल में चलता है। प्रिय अनुज कैसे हो आप, आशा करता हूँ तुम अच्छी पढ़ाई कर रहे होगे। ये दो टाइप्स होते हैं, इससे बेहतरीन तो मैं नहीं समझा सकता। अगली क्लास अगर पॉसिबल होगा तो पूरे पूरे लेटर ही लेके आ जाऊंगा, लेकिन तुम थोड़ा सा भी अगर कॉमन सेंस लगाओगे ना, थोड़ा सा भी, स्कूल में जो तुम एप्लीकेशन लिखते थे सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, तुम बताओ किस में आएगी, औपचारिक में अनौपचारिक में? अब बताइए प्रधानाचार्य जी आपके घर के इंसान हैं, तुम बोलोगे नहीं। तो इसकी एक आसान ट्रिक और है, ये होते हैं आपके अपने लोग, अपने लोग, और ये होते हैं आपके बाहर के लोग।
बाहर के लोग। यह इसकी ट्रिक है, जिसको नहीं याद हो रहा इससे याद कर लेना। बिजनेस वाला हमारे घर का नहीं है, सरकार हमारे घर की नहीं है, प्राइवेट सेक्टर हमारे घर की नहीं है। एक दिन ऑफिस में छुट्टी कर लो बिना बताए, अगले दिन बोल देगा भाई कल से मत आना। ठीक, चलिए अगला, अपने क्षेत्र के सरकारी अस्पताल, आपके एरिया में कोई हॉस्पिटल होगा, आप जिस भी स्टेट से हो, हिमाचल प्रदेश से हो, दिल्ली से हो या किसी अदर स्टेट से हो, यूपी से हो, राजस्थान से हो, गोवा से हो, तो वहाँ कोई ना कोई होगा। उसकी जो स्थिति है उसकी स्थिति पर एक समाचार पत्र तैयार कीजिए। आपको एक न्यूज़पेपर, भाई अब न्यूज़पेपर वाला बनना पड़ेगा, एक समाचार पत्र आपको तैयार करके दिखाना है कि उसकी स्थिति कैसी है, अच्छी है या बुरी है, उसके ऊपर एक आर्टिकल लिख के दिखा देना, जैसे तारक मेहता लिखते रहते हैं। अनुवाद प्रक्रिया में अर्थ ग्रहण से क्या आशय है? अनुवाद आपका क्या होता है, लाइक ट्रांसलेशन। अनुवाद प्रक्रिया में अर्थ ग्रहण से क्या आशय है? अर्थ ग्रहण मतलब है जो कुछ आपसे कहा जा रहा है या जो आप ट्रांसलेट कर रहे हो, समझ रहे हो, वो आपको समझ में आ रहा है या नहीं। जब तक आपको वही समझ में नहीं आएगा आप उससे बात कैसे करोगे, आप उसका रिप्लाई कैसे करोगे। तो अर्थ ग्रहण अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर ये पूरी की पूरी क्लास में आपको चाइनीज़ या किसी और भाषा में दूं तो क्या तुम अर्थ ग्रहण कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। तो अनुवाद प्रक्रिया में इसका बहुत बड़ा महत्व है। चलिए अगला क्वेश्चन, कोई रचना करते समय लेखक को किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? ये एक कॉमन सेंस का क्वेश्चन भी है। आप एक राइटर हो, आप कोई रचना कर रहे हो तो आप किन किन बातों का ध्यान रखोगे? पहला आप सबसे पहले क्या करोगे? चुनाव करोगे। वो वाला चुनाव नहीं जो हमारे देश में होता है, आप किस बारे में लिखना चाहते हो। दूसरे बारे में आप करोगे कलेक्शन। कलेक्शन किस चीज का, जिसके बारे में लिख रहे हो उसके बारे में कुछ इकट्ठा करोगे सब माइंड से, बुक्स इकट्ठा करो, यूट्यूब लो, नेट लो, किसी इंसान से बात करो। चुनाव करने के बाद कलेक्शन करो, उसके बाद क्या करो, उसके बाद उन्हें वेरीफाई करो। क्या करोगे? वेरीफाई करो, क्या जो भी चीज़ आपने इकट्ठा की है वो सही है या गलत है, सही है या गलत है, उसके बारे में ये भी देखो। काफ़ी सारी देखो चीज़ हो सकती हैं, कहीं ना कहीं लिंग भेदभाव से रिलेटेड तो नहीं है। आपने बहुत से लोगों को सुना होगा कि ये तो सर लड़की लड़की की तारीफ है, लड़के, काफ़ी सारे स्टेप्स आपके होते हैं। कम से कम अगर पेपर में 5 भी लिख दोगे ना और उसे सही से खोल दोगे, एकदम लड्डू क्वेश्चन है, बना बनाया इसका आंसर है। तो कोई रचना करते समय लेखक को कम से कम बातें तो बहुत सारी होती है, तुम 4-5 भी लिख दोगे, ये भी मैं लेकर आऊँगा, कोशिश करूंगा इसका इंट्रो या 5 पॉइंट तो आपको दे ही दूँ। अगर मैं कह रहा हूँ इन फ्यूचर अनफॉर्चुनेटली ना मैं क्लास ले पाऊँ तो तुम्हें इतना समझा के मैं जा रहा हूँ, लिंग भेदभाव का ध्यान रखना पड़ता है, जिस समाज में रह रहे हैं उसका ध्यान रखना पड़ता है, संस्कृति या किसी खास समुदाय को वो ठेस ना पहुंचाए ये भी ध्यान रखना पड़ता है, और भाषा बहुत ज़रूरी है। अब एक बात बताइए, हम रह तो इंडिया में रहे हैं और चाइनीज़ भाषा में हम लिख रहे हैं, तो ये चीज़ें थोड़ा ना काम आएंगी। दूसरा उसमें ऐसे शब्दों का यूज़ हो जो किसी की भावनाओं को ठेस ना पहुँचे, है ना, और वो किस किस एज ग्रुप के लिए लिखा जा रहा है ये भी ज़रूरी है। एज ग्रुप, अभी थोड़ी 14-15 साल के बच्चों के लिए कोई चीज़ लिख रहे हो, उसमें तुम आप 60 साल 70 साल वालों की पसंद की चीज़ डाल लो। एज ग्रुप भी, और आपका लाइक डिसलाइक भी रखते हो, क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, लाइक डिसलाइक, है ना, तो काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती है, मैंने आपको बहुत आराम आराम से इसमें बताई। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 9, वर्णात्मक लेखन से क्या आशय है? वर्णात्मक मतलब किसी चीज़ का विस्तार पूर्वक, जैसे मान के चलिए आप में से कुछ लोग बाहर घूमने गए हैं, आप में से कुछ लोग राजस्थान घूमने गए हैं, तो मैंने कहा उसका वर्णात्मक लेखन करिए। आप उसमें बताएंगे सर मैं सबसे पहले ट्रेन की टिकट बुक की या मैंने हवाई जहाज की, उसके बाद मैं वहाँ गया, पूरी की पूरी जर्नी। या इसे ये कह सकते हैं, इसे ये भी कहते हैं, तुम पता नहीं सुना है तुमने नहीं, यात्रा वृत्तांत भी इसे कहा जाता है, यात्रा वृत्तांत। तो वर्णात्मक लेखन आपको करना है, उससे क्या आशय है, सार लेखन, और आपको ये बताना है। ये हो गया आपका पेपर आपका कंप्लीट। 10 क्वेश्चंस आपको दिखाए थे, जिसमें से कुछ मैंने आपको बताए भी हैं, एक बार दोबारा दिखाऊंगा। दिसंबर 2022 था ये, ठीक है, BHDLA 136। अब आ जाइए BHDLA 136 का ही जून। अभी तक तुमने दिसंबर देखा था, ये वेरीफाई कर ले करो, बहुत ज़रूरी होता है आपके लिए, ठीक। एक ही क्वेश्चन पेपर दो बार नहीं देखना चाहिए तुम्हें, और नाम दिखाएंगे। चलिए जून 2022, एक बार PDF में गलती हो सकती है, यहाँ गलती कभी नहीं होगी क्योंकि क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, ये चेक कर लो बस। अब आ जाओ काम की चीज़ पर, क्वेश्चंस कैसे पूछे थे और क्या रिपीट हुआ है। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन ही आपका रिपीट हो गया है। शब्दों के अर्थ पर प्रकाश डालिए, स्टार लगा लो। सरकारी पत्राचार की प्रक्रिया आपको बतानी है। समाचार लेखन रिपीट क्वेश्चन है, इसे हटा दो, ये रिपीट नहीं है, रिपीट क्वेश्चन है। अपने देखे हुए किसी ऐतिहासिक भवन, ये तो देखिए लड्डू क्वेश्चन है। अपने देखे हुए किसी ऐतिहासिक भवन या स्थल का विस्तृत वर्णन कीजिए। इसके बारे में आप वो लिख देना, जैसे मान के चलिए आप लाल किला घूमे हो या आप किसी भी स्टेट में रहते हो, आप किसी भी स्टेट में रहते हो तो उसमें आप कभी ना कभी घूमने तो जरूर गए होंगे। अब शरीफ मत बन के दिखाना, घूमने का काम तो तुम बहुत करते हो। तो पूरा का पूरा कैसे गए थे, टिकट ली थी, दोस्त के साथ गए थे, भाई के साथ गए थे, बहन के साथ गए थे, या अपने किसी अच्छे वाले दोस्त के साथ गए थे, पूरा का पूरा लिख देना। यही करना है, इसमें विस्तृत वर्णन करना है। 4-5 पेज आराम से भर देना। मुझे पता है तुम सब बतोड़े हो, बतोड़े एक नंबर के हो, तुम आराम से लिख दोगे। ये तो यूँ लिखो तुम्हें अपनी कहानी लिखनी है, तो ये वाला क्वेश्चन तो तुम्हें क्या समझाऊँ। जैसे मान के चलिए एग्जाम्पल देता हूँ, मैं दिल्ली में हूँ, हमारा स्टूडियो दिल्ली में है, मैं इंडिया गेट गया, सबसे पहले मैं लिखूंगा, मैं सबसे पहले अपने दोस्त लाइक आपके सर है आयुष सर को बुलाया, उनको मैंने फ़ोन किया, फिर हमने थोड़ा बना भी देना, खाना वाना थोड़ा पैक किया। हमारा शाम का प्लान था कि हम लाल किले के बाद इंडिया गेट जाएंगे, वहाँ पर शाम को खाना खाएंगे, तो पूरा का पूरा डिटेल में लिख देना। हम बस में गए, बस पे हमने ये बातें करी, वहाँ से हमने ये खरीदा, कुल मिलाकर पूरा का पूरा आपको लिख देना। चलिए अब देखिए पार्ट 2 आपका चालू हो चुका है। पार्ट 1 मैंने करा दिया था, ठीक है, पार्ट 1 आपको बता दिया, पार्ट 2 रिपीट क्वेश्चंस पे स्टार लगा दिए मैंने। आइए अनौपचारिक पत्र, अनौपचारिक पत्र, अब इसके बारे में तो मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा। किसी एक दिवसीय क्रिकेट मैच, जो आपके क्रिकेट हमारे बॉयज़ जितने भी लड़के हैं, T20 हो आपका, T20 हो, ICC हो, ICC हो, IPL हो, कोई भी आपको कोई भी चीज़ इसमें ढंग से याद हो तो एक बार ढंग से लिख देना। एक समाचार पत्र का आर्टिकल है क्रिकेट के बारे में, तो तुम क्वेश्चन कर रहे ना लड़कों, बेइज्जती हो जाएगी अगर ये वाला क्वेश्चन छोड़ दिया। क्रिकेट के एक दिवसीय मैच का समाचार पत्र तैयार कीजिए, न्यूज़ वाले कैसे लिखते हैं, तो आपको पता है ऐसी हेडिंग होती है खतरनाक सी, धोनी ने फिर उड़ाए 3 स्टंप, ऐसी होती है ना हेडलाइन एक फोटो के साथ। रिपोर्ट लेखन का सौदाहरण समझाइए। अनुवाद में वाक्य बोध और रचना बोध से क्या आशय है, ये देख लेना, वाक्य बोध और रचना बोध क्या होता है, इससे क्या आशय है। चलिए, रचना की तैयारी किस प्रकार करनी चाहिए, रचना की तैयारी और भाव पल्लवन को सौदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। सौदाहरण मतलब होता है आपका एग्जाम्पल, जो आपका भाव पल्लवन है, भाव पल्लवन है उसको क्या करना है आपको एग्जाम्पल से, लाइक आपको एक एग्जाम्पल यहाँ पर देना है, एक एग्जाम्पल आपको देना है और उसके पूरा का पूरा आपको समझाना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए, तो दो क्वेश्चन पेपर हो गए। अब ये आपका लास्ट क्वेश्चन पेपर है फरवरी 2021, अभी ऊपर कराए थे मैंने 2022 का दिसंबर और शायद जून। लास्ट क्वेश्चन पेपर है, BHDLA 136 है और पेपर इतना कठिन नहीं है, ये सच बता रहा हूँ। अगर आप इसमें बना बना के भी लिखोगे ना कोई भी गलती नहीं होगी। मैं करवाने को ये क्वेश्चन पेपर सीरीज करा रहा हूँ, लेकिन तुम्हें भी ये बात पता है, एक बार आपको समझ में आ जाए ना। हम स्कूल टाइम में याद करो जब हम छोटे थे, मैम से क्या कहते थे, मैम से कहते थे मैम मैम इसका मतलब समझा दो एक बार, मैम इसका मतलब समझा दो। मैम कहती थी नहीं, जब तुम्हें क्वेश्चन का मतलब ही कोई समझा देगा तो बेटा आंसर तो हम खुद निकाल देते थे। याद है, सब भूल गए? इंग्लिश का या हिंदी का होता था, मैम इस शब्द को बता दो एक बार बस, एक बार बस। जैसे ही मैम उसका आसान भाषा में मतलब बताती थी, फिर हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाती थी। तो ऐसे ही आपको करना है, यहाँ डिस्कस करा रहा हूँ मैं, लेकिन मैं पूरी पूरी उम्मीद के साथ कह सकता हूँ ढंग से देख लिया ना तो आराम से कर दोगे। फरवरी 2021 लास्ट आपका चेक होगा, टाइम ये रहा आपका और नंबर आपके ये रहे। चलिए अब आपको दिखाते हैं क्वेश्चंस, पार्ट ए पार्ट 2। चलिए पार्ट ए, अब मैं जितने बोलूँ स्टार उतने लगा लेना। रिपीट क्वेश्चन है। शब्दों के विभिन्न स्रोतों, नहीं शब्दों का नहीं है, शब्द के विभिन्न स्रोतों आसान है। स्रोत मतलब होता है सोर्स। ये जो शब्द हमारे आए, साइकिल, पहिया, लाजवाब, शाबाश, मूर्ख, क्या सारे के सारे हमारी भाषा के नहीं है? सारे के सारे हमारी भाषा के। इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पर करा रहा हूँ तो मैं आसान से। ये है आपका तत्सम से भी लिया है, तद्भव से भी लिया है, देशज से भी लिया है, विदेशज से भी लिया है। उसके बाद क्या है हमारा और सॉरी उसके बाद हमारा लाख फारसी से भी हैं कुछ शब्द हमारे, उर्दू से भी हैं, ठीक, अंग्रेजी से भी हैं। तो हमारी खुद की हिंदी ना जाने, जैसे एक मिक्स अचार का डब्बा होता है ना, आम का, उसमें आम का भी होता है उसमें, और उसमें घी का भी होता है, गोभी का भी होता है। तो हमारा ऐसी कुछ हमारा हिंदी का हाल है। तो काफ़ी सारी भाषाओं से हमारे शब्द ले गए। मैं कहूँ साइकिल, मैं कहूँ साइकिल, CYCLE, ये शब्द इंग्लिश का है, लेकिन हिंदी में हमने क्या लिख दिया, साइकिल। लिखा नहीं लिखा, तो इंग्लिश से आया या नहीं आया, आया नहीं आया, ठीक। ये देखिए और भी, अब ये तुम्हें लिखा मैंने मानव, मानव, मानव शब्द हमारा संस्कृत का है नहीं है, और आप हिंदी में क्या कहते हो उसे, आदमी, मानव। एक एक एग्जाम्पल दिखा के दे रहा हूँ आपका। लाजवाब, लाजवाब, ये आपके जो ऐसी चीज होती है ना हाइफन वाली, जहाँ ये मिले, फारसी के होते हैं, फारसी या उर्दू के। देशज, देशज, बे लोटा, लोटा लेकर कहाँ चला, ये देसी वर्ड होते हैं। कुल्लड़, कुल्लड़, लस्सी वाले कुल्लड़, कुल्लड़ वाली लस्सी पिए। तो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये तत्सम शब्द जो होते हैं जो संस्कृत भाषा से लिए गए और एज it is हम यूज करते हैं। तद्भव वो होते हैं तत्सम में थोड़ा सा चेंज कर लिया और हिंदी में जबरदस्ती डाल लिए। देशज वो होते हैं लुंगी, लोटा, लोटा, सिलौटी, है ना, होता नहीं अपनी भाषा में, पलटा, कुछ भी कह देते हो तुम। विदेशज वो होते हैं जो सारी भाषाओं से लिए, ये तीनों के तीनों विदेशज के अंदर आएंगे, और भी ज्यादा हो सकते हैं। ये मैंने आपको बता दिया सोर्स क्या है। पहला क्वेश्चन हो गया आपका कंप्लीट। एक अच्छे अनुवादक के लिए, एक अच्छे अनुवादक के लिए आवश्यक व्यवहारिक ज्ञान पर प्रकाश डालिए। देखिए एक अच्छा अनुवादक है, मैंने अभी भी बताया था आपको, आप कोई भी चीज़ लिखें, आप पेपर भी करने चले जाएं, जब तक आपको इसके बारे में पता ही नहीं होगा कि मेरे पेपर में क्या आने वाला है, या मेरा पेपर का जो आज पेपर का डे कौन सा है, डे कौन सा है, सब्जेक्ट कौन सा है, मीडियम कौन सा है, तो आप खुद बताइए तुम पेपर करने के लिए तैयार हो, तुम बस टाइम पास करने के लिए जा रहे हो। तो उसके लिए भी कुछ क्वालिटीज़ होती हैं यहाँ पर, उसे क्या क्या पता होना चाहिए। मैंने अभी अभी ऊपर आपको बताया भी था, वीडियो एक बार दोबारा देखना आप, ठीक। चलिए, कोई रचना करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये भी मैंने ऊपर बताया क्वेश्चन आपको। कोई सेंसिटिव टॉपिक ना हो, धर्म के ऊपर ना हो, जाति के ऊपर ना हो, है ना, कोई किसी समाज की बुराई ना करता हो। एज ग्रुप का आपको ध्यान रखना है, एज ग्रुप का ध्यान रखना है आपको, किसके लिए लिखा जा रहा है, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बुड्ढों के लिए, जवानों के लिए। उसके बाद जैसे मान के चलिए लिख तो आप बिहार में रहे हो, यूज उसमें अंग्रेजी कर रहे हो, क्षेत्र का आपको ध्यान रखना है। तो कई सारी क्वालिटीज आपको होती हैं। अब अपाख्यान परक लेखन, इसके बारे में आपको चेक करना पड़ेगा, इसकी क्या विशेषता है, ठीक है। चलिए, अगला लास्ट है आपका पार्ट, आपका सेकंड आ गया है, पार्ट आपका सेकंड आ गया। BHDLA 136 हम कर रहे हैं, प्रीवियस क्वेश्चन की ये सीरीज चल रही है। एक अर्ध सरकारी पत्र का प्रारूप तैयार कीजिए। अर्ध सरकारी का मतलब क्या होता है आपका? NGO, non government organ. अर्ध सरकारी मतलब ये होता है आधा गवर्नमेंट आधा प्राइवेट, ऐसी कोई चीज है तो उसका एग्जाम्पल आप दे सकते हैं, उसका एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। शायद मेट्रो मेरे ख्याल से पूरा गवर्नमेंट के अंडर है या पूरा सरकार के अंदर है। कुछ ऐसे सेक्टर्स होते हैं जहाँ पर सरकार भी काम करती है, गवर्नमेंट भी काम करती है, मिलजुल कर काम करती है, ठीक। अर्ध सरकारी। अपने गांव, ये वाला आसान है, अपने गांव या मोहल्ले की स्वच्छता अभियान पर एक समाचार पत्र, प्रभावी लेखन से आप क्या समझते हैं, समझती या समझते हैं, इसके बारे में बताना। तार्किक लेखन, ये भी ऊपर रिपीट क्वेश्चन है, क्या होता है लॉजिकल। नोट्स लेखन पर प्रकाश डालिए। तुम सब पागल हो चुके हो इस टाइम, इंपॉर्टेंट क्लास इंपॉर्टेंट क्लास, तो नोट्स वो होते हैं जो तुम मेरी क्लास सुनकर कुछ बना रहे होंगे, कुछ खाली वीडियो को 2x करके देख रहे होंगे, कुछ सोचेंगे डायरेक्ट मेरे माइंड में बढ़ जाए, मैं चिट्टी रोबो बन जाऊं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा। जो नोट्स बनाएगा अगर वो 2-3 बार भी सुबह तक रिवाइज कर लेगा उसका आराम से हो जाएगा। जहाँ सुमति तह संपत्ति नाना, जहाँ कुमति तह विपत्ति निदाना, इसके बारे में मैं आपको कुछ नहीं बता सकता, ठीक। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ BHDLA 136 के प्रीवियस ईयर के 3 क्वेश्चन पेपर मैंने आपको यहाँ पर कराए। कितने कराए? तीन क्वेश्चन पेपर मैंने आपको कराए। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लास पसंद आई होगी और थोड़ी बहुत नहीं, कम से कम आधे से ज़्यादा आपको ये हेल्प करेगी, क्योंकि मैंने क्वेश्चन पेपर कराते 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 काफ़ी सारे आंसर्स भी आपको बता दिए। तो इसी तरीके से ignou वाले से जुड़े रहें और आने वाले टाइम में, हाँ, और जो फ्री नोट्स है, जैसे मैंने अभी क्लास ली है ना, जिसको ये क्वेश्चन पेपर वगैरह चाहिए तो वो हमारे टेलीग्राम जो चैनल है उसे ज्वाइन कर सकता है। और उसके अलावा जो पेड नोट्स हैं, जो हैंड रिटन होते हैं, उसके लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, जो डिस्क्रिप्शन में हम डाल देते हैं। चलिए, तो आशा करता हूँ आप इसी तरीके से अपना प्यार हमारे ऊपर बनाए रहेंगे, बनाए रखेंगे। धन्यवाद।